हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। सिर्फ सितारों से ही होती मोहब्बत अगर, तो इन अल्फाजों को खूबसूरती कौन देता। बस पत्थर बनकर रह जाता ताजमहल, अगर इश्क इसे अपनी पहचान ना देता। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप केवल खड़े होकर और पानी को घूर कर समुद्र पार नहीं कर सकते। समुद्र को पार करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। लंबा रास्ता, तूफानों से और लहरों से लड़ना पड़ता है, फिर जाकर कहीं आप शिखर तक पहुंच पाते हैं। इसी तरह आप भी कड़ी मेहनत करके अपने लक्ष्य को हासिल कीजिए। यूं ही बैठे रहने से कुछ भी हासिल नहीं होने वाला। या तो आप दिन को चलाते हैं या फिर दिन आपको चलाता है। हो सकता है हमारा कई बार हार से सामना हो, लेकिन हमें हारना बिल्कुल नहीं है। जीतने की इच्छा शक्ति, सफल होने की चाह, अपनी पूरी क्षमता तक पहुंचने की तीव्र अभिलाषा, ये वो तीन चाबियां हैं जो व्यक्तिगत उत्कृष्टता के द्वार खोल देगी। चुनौतियां स्वीकार करो ताकि आप जीत की खुशी महसूस कर सकें। दूसरा लक्ष्य निर्धारित करने या नया सपना देखने के लिए आप कभी भी बूढ़े नहीं होते। अगर आप सोचते कि आप कर सकते हैं तो यकीन मानिए आप सच में कर सकते हैं। जहां हो वहीं से शुरू करो, जो तुम्हारे पास है उसका ही इस्तेमाल करो, जो तुम कर सकते हो वो करो। कभी पीछे मत हटो, कभी सफाई मत दो, इसे पूरा करो और उन्हें गुर्राने दो। सफल होने के लिए हमें पहले विश्वास करना चाहिए कि हम कर सकते हैं। आप कभी हार नहीं मान सकते। विजेता कभी हार नहीं मानते और हार मानने वाला कभी विजेता नहीं होता। अगर आप बड़ा काम नहीं कर सकते तो छोटे कामों को शानदार तरीके से तो कीजिए। भविष्य उसका है जो काबिल है। अच्छे बनो, बेहतर बनो और सर्वश्रेष्ठ बनो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए लकी कलर यानी कि भाग्यशाली रंग रहने वाला है येलो, पीला और शुभ अंक रहेगा आठ। आज का दिन उन लोगों के लिए जो अच्छा हो सकता है जो अपने लिए किसी पार्टनर की तलाश कर रहे हैं। जी हाँ, सही सुना आपने। कुछ लोगों के साथ आपकी नोक झोंक भी हो सकती है, किसी की बातों को दिल पर मत लगाइएगा। आज आपके जो काम है उसमें बहुत देरी भी हो सकती है, कुछ बाधाएं उत्पन्न हो सकती है, लेकिन फालतू की टेंशन मत लीजिएगा। अपना प्रयास लगातार करते रहिएगा। साथ ही में अगर आप कार्य में ज़्यादा बिजी रहेंगे तो आज आपको थकान ज़रूर होगी और हाँ, पेट का दर्द तो होना स्वाभाविक लग रहा है।
पर्सनल लाइफ में किसी ऐसे व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है जो कि भविष्य में आपके विचारों पर जो है पॉजिटिव प्रभाव डाल सकता है। पॉजिटिव दृष्टिकोण को आज आपको बनाए रखना होगा। मेरी तरफ से इशारा यही है कि आज आपको वैसा ही पार्टनर चूज करना चाहिए जो पॉजिटिव चीज़ें जिसमें ज़्यादा हो और पॉजिटिव विचार वाला हो। अगर आपको ऐसा पार्टनर मिल जाए तो आपकी ज़िंदगी बहुत बढ़िया बन जाएगी। कोशिश करती रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। आज आपकी राशि के लोगों के लिए स्वाभिमान और आत्मविश्वास उनकी प्रमुख विशेषता बनी रहेगी। आज जो है इन्हीं विशेषताओं के बल पर सामाजिक स्थल पर मान सम्मान में कोई उपलब्धि भी हासिल हो सकती है। पद प्रतिष्ठा बढ़ सकती है, प्रमोशन मिल सकता है और जो रुके हुए काम हैं वो भी थोड़ी सी मेहनत करके आपको सफलता दिलवा सकते हैं। लेकिन अगर आपका कोई टारगेट है तो उसको टाइम लग सकता है। पुनः लेकिन जो आपके रुपए पैसे के मामले में किसी प्रकार की अधिक भरोसा मत कीजिएगा। यानी कि अगर आपने किसी को पैसा दे रखा है या फिर अगर आप किसी को पैसा देने वाले हैं उधार पर, तो आज भरोसा मत कीजिएगा। प्लीज़ आज के दिन तो कोई भी पैसा मत दीजिएगा किसी को। शेयर, सट्टा, इन सभी कार्यों में निवेश आज बिल्कुल भी मत कीजिएगा। सितारे कह रहे हैं कि आज तो बिना पढ़े किसी कागज़ पर आपको सिग्नेचर भी नहीं करने हैं, वरना धन हानि के बहुत सारे योग बनेंगे। तो इसलिए जो है आज इस बात को सावधानी बरतनी होगी, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। इसी के साथ ही आज का दिन दिलचस्प भी रहेगा, इंटरेस्टिंग रहेगा। किसी नए व्यक्ति से मुलाकात होगी जैसा कि मैंने कहा, और इससे जो है आपको बहुत ही फायदा होगा। परिस्थितियां जल्दी ही आपकी सुधरने वाली है जो पहले बहुत खराब चल रही थी। बीती बातों को लेकर ज़्यादा परेशानी मत लीजिएगा। जीवन में जो भी गतिहीनता आ गई है, यानी कि बैलेंस बिगड़ गया है, वो भी जल्दी ही दूर होने वाला है। आपको बहुत ही अच्छे अच्छे अवसर मिल रहे हैं, उसका पूरा पूरा फायदा उठा लेना चाहिए। आज जो है जो लोग स्थान परिवर्तन चाहते हैं वो भी हो सकता है। रिश्तों में जो है बस थोड़ा आपको संयम बनाकर चलना होगा। इस राशि के जो व्यक्ति हैं, व्यवहार उनका आज कुशल होगा। आज किसी राजनीतिक या किसी इम्पॉर्टेंट व्यक्ति से संपर्क बहुत ही ज़्यादा फायदा देने वाला होगा। धर्म और अध्यात्म के प्रति आस्था आज आपकी सेल्फ कॉन्फिडेंस को बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ा पाएगी। आपकी भावुकता और उदारता जैसी कमजोरी की वजह से कुछ लोग फायदा उठाकर जा सकते हैं। किसी की चिकनी चुपड़ी बातों में मत आइएगा। आपके कुछ कामों में रुकावटें भी आ सकते हैं। जरा संभल कर रहिए और लोगों को पहचानने की समझ रखिए। आगे बढ़ते और बात करती हैं आज के बिजनेस और करियर की। तो आज व्यापार में कोई उपलब्धि आपकी प्रतीक्षा कर रही है। विस्तार से रिलेटेड योजनाएं बनेंगी। नौकरी में छोटी मोटी समस्याएं बन सकती हैं, लेकिन हाँ, समय रहते आप इसका हल भी निकाल पाएंगे। मार्केटिंग के लिए भी कोई प्लानिंग बननी बना सकते हैं, बहुत ही उचित समय बन रहा है इसके लिए। कार्यक्षेत्र में अगर आप अपनी नौकरी या काम से खुश नहीं हैं तो आज उसे बदलने या उसे कुछ बदलाव करने का अवसर आपको बहुत ही बढ़िया मिल सकता है।
कामकाज के प्रति पूरी गंभीरता रखिए, मेहनत कीजिए, नहीं तो कोई ऑर्डर कैंसिल हो सकता है अगर आप उसको कंप्लीट नहीं करते हैं तो। नौकरी में बॉस और वरिष्ठ अधिकारी जो है, वरिष्ठ लोगों के साथ आपके संबंध खराब भी होने वाले हैं। आपको दिक्कतें आ सकती है, किसी भी रूप में आ सकती है, इसलिए आपको जो है सावधानी आज के दिन बरतनी चाहिए। आज उन लोगों के लिए भी दिन बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है कि जो अपने लिए आध्यात्मिक क्षेत्र में कुछ काम कर रहे हैं। अगर आज आप जो है आध्यात्मिक क्षेत्र में काम करते हैं तो इससे जो है आप जो है अपने बिजनेस को भी और अधिक ज़्यादा अच्छे तरीके से चला सकते हैं, क्योंकि जितना हम मेडिटेशन करते हैं फोकस उतना ही बढ़ता है और जितना फोकस बढ़ेगा उतना ही आपके काम जो है, चाहे वो घर के हैं, ऑफिस के हैं, कहीं के भी हैं, उनमें बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो ये आप जो है आप ज़रूर कीजिएगा। तो ये थी हमने बात की अभी बिजनेस और करियर की। तो अब चलिए बात करते हैं आज की लव लाइफ के बारे में। तो आज की जो लव लाइफ है वो कहती है कि पति पत्नी में खट्टी मीठी नोकझोंक हो सकती है, लेकिन समय रहते ही गलतफहमियां दूर हो सकती हैं। और हाँ, आज सास बहू का झगड़ा भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा। प्रेम संबंधों के उजागर होने की आशंका नजर आ रही है। इसका असर आपके करियर और अध्ययन भी पर पड़ सकता है। सावधान रहिएगा कि काम पर इस पर कोई भी असर न पड़ने पाए, वरना अगर काम बिगड़ गया तो आर्थिक स्थिति कमजोर होती दिखेगी और कोई तीसरा फायदा उठाकर लेकर जा सकता है। आज परिवारजनों के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। आप अपने दादा दादी के साथ या फिर अपने माता पिता के साथ समय बिताइए, उनको बहुत बढ़िया लगेगा। जिन रिश्तों में बहुत ही परेशानी आ रही है उनसे आगे बढ़ जाने में ही आज समझदारी होगी। आज किसी ऐसे व्यक्ति से भी मुलाकात होगी जिससे भविष्य में आपके संबंध मधुर बनेंगे, जैसा मैंने पहले कहा था, यानी कि आज आपको अपना हमसफर मिलने वाला है। प्रेम प्रसंगों में आज ज़्यादा सफलता तो कई लोगों को तो नहीं मिल पाएगी, बल्कि इसकी वजह से तनाव ही रहेगा। पति पत्नी में संबंध जो है आपके सुखद और सहयोगपूर्ण होंगे, जिसके आपका दिन है जो है खुशनुमा बना रहेगा। आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो आज स्वास्थ्य कहता है कि किसी प्रकार का नशा करना आपके लिए स्वास्थ्य में गिरावट देगा। आपको किसी भी प्रकार का नशा नहीं करना है, किसी भी प्रकार का, याद रखिएगा। इसलिए बुरी संगत से दूर रहना होगा। जीवन शैली को बदलिए, अच्छे लोगों की संगत कीजिए और अपनी जो लाइफ है उसको बैलेंस बनाइएगा। इसके साथ ही आज पुराने रोगों में काफ़ी राहत देखने को मिल रही है, स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा, सुधार होता नजर आ रहा है। साथ ही साथ में आज जो है घर के किसी बुजुर्ग व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर जो है आपको टेंशन लगी रहेगी, ख्याल रखेंगे, समय पर उनको दवाई दीजिए और साथ ही में उनके खान पीने की चीज़ों पर जो है आप उन पर नज़र रखिएगा। हो सके दो डाइटिशियंस के पास ज़रूर जाइए तो बेटर रहेगा, तो आपको इससे जो है पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं।
चलिए बात की हमने स्वास्थ्य की और अब बात कर लेते हैं आज के जो है विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए जो है विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको शनि चालीसा का पाठ करते रहना चाहिए। साथ ही साथ में अगर आप अपने इष्ट देव को जिसको मानते हैं, व्रत वगैरह रखते हैं, तो वो भी बढ़िया रहेगा। अगर आप गुप्त रूप से ज़रूरतमंदों को राशन का जो खाने पीने का सामान दान करते हैं तो आपके घर में हमेशा जो है सुखद रिजल्ट देखने को मिलता रहेगा। और याद रखिए, हमेशा पॉजिटिव सोच रखिए, बुरी संगत में मत पड़िएगा तो सब कुछ अच्छा होगा। इस बात को आप गांठ बांध लीजिए। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।